गुड मॉर्निंग दोस्तों। चलिए आज संस्कृति का क्लास नोट्स पढ़ाते हैं आपको। उसमें से आपका है प्रिंटेड नोट्स है। तो भारत में यूरोपीय का आगमन Modern history आज से स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है, चलिए कुछ समझ विकसित करने के लिए कुछ पढ़ लेते हैं शुरू में। टॉपिक कौन कौन से पढ़ने हैं, कौन कौन किसके बाद क्या आएगा। भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन, ठीक है, तो कौन कौन से यूरोपीय कंपनियां सबसे पहले शुरुआत में यहाँ पर आई उसके बारे में चलिए पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले जो जिनका आगमन हुआ वो है आपका पुर्तगालियों का भारत में आगमन हुआ, ठीक है। उसके बाद दूसरा में आया आपका डचों का आगमन हुआ इंडिया में, अंग्रेजों का भारत में आगमन हुआ। उसके बाद उसके बाद भारत में फ्रांसीसियों की शक्ति का आगमन हुआ। उसके बाद आंग्ल फ्रांसीसी संघर्ष हुआ, ठीक है, जिसमें से प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ, द्वितीय कर्नाटक युद्ध हुआ, तृतीय कर्नाटक युद्ध हुआ। उसके बाद फ्रांसीसियों के पराजय के कारण, आखिर क्या कारण था फ्रांसीसी पराजय हुए, ठीक है, वो कारण पढ़ना है। भारत में ब्रिटिश विजय, भारत में ब्रिटिश विजय कैसे किए, ब्रिटिश विजय संयोगवश या उद्देश्यपूर्ण था, क्या किस, किसको पता है कि ब्रिटिश संयोगवश से इंडिया को जीते कि उद्देश्य था उनको यहाँ पर आने का कि इंडिया को, इंडिया पर, इंडिया को गुलाम बनाना है। ये क्या उद्देश्य पहले बना के लाए थे कि सिर्फ यहाँ व्यापार करने आए थे, बाद में उन लोगों का मूड चेंज हुआ, स्थिति को देखते हुए उन लोगों ने देश पर कब्जा किया, लोग देशवासियों को गुलामी के जंजीर में जकड़ा, क्या कारण था वो सोचना पड़ेगा आपको, आगे वही बताएंगे, ठीक है। यूरोपीय शक्तियों के परिप्रेक्ष्य में अंग्रेजों की सफलता के कारण, ठीक है, यूरोपीय शक्तियों के परिप्रेक्ष्य में और भी यूरोपीय शक्तियां आई थी, उन लोगों के परिप्रेक्ष्य में आखिर अंग्रेज सफल क्यों हुए, इसके कारण क्या था, क्यों सफल हुए, वो आगे बढ़ेंगे, ठीक है। क्षेत्रीय शक्तियों के परिप्रेक्ष्य में अंग्रेजों की सफलता के कारण, अब क्षेत्रीय परिप्रेक्ष्य में इंडिया में बहुत सारे राजा थे, लेकिन प्रांतीय प्रांत में अलग अलग, हर प्रांत में अलग अलग राजा था, उसके परिप्रेक्ष्य में आखिर वो सफल क्यों हुए अंग्रेज, वो सब सफल क्यों ना हो पाए। एक से एक हमारे पास धुरंधर राजा थे, लेकिन वो लोग कैसे पूरा इंडिया पर अपना दबदबा नहीं बना पाए, राज नहीं कर पाए, अंग्रेज पूरे देश में राज कर पाए, सभी को गुलाम बना दिए। उसके पीछे क्या कारण रहा कि नहीं रहा, आगे बढ़ते हैं। तो चलिए आगमन स्टार्ट करते हैं।
पूरा जम कर लग जाइए भाई, पूरा क्लास करवा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, बेफिक्र होकर आप क्लास करते कर सकते हैं, पूरा समझाते जाएंगे, जो भी टॉपिक आएगा उसमें जहाँ कोई भी कोई टर्म आएगा हम बिल्कुल बताते जाएंगे, बे-, बेफिक्र रहिए आप, ठीक है। पुर्तगालियों का भारत आगमन, ठीक है। यूरोपीय शक्तियों में सबसे पहले पुर्तगालियों ने भारत में आगमन किया। हर कोई जानता है कि यूरोपीय शक्तियों में सबसे पहले पुर्तगाली ही यहाँ पर आए, ठीक है। आने के पीछे रीजन था, नए समुद्री मार्ग का खोज कर रहे थे। खोज करने में कौन आया था? वास्को डी गामा खोजते खोजते इंडिया आया था चौदह सौ अंठानवे में, ठीक है। चौदह सौ अंठानवे में केप ऑफ गुड होप से होकर भारत के पश्चिमी तट पर अवस्थित कालीकट पहुंचा था, ठीक है। कालीकट पहुंचा था। कालीकट में उस समय कौन सा राजा था? उसको स्वागत करने के लिए जमोरिन नाम का राजा था, ठीक है। कालीकट के तत्कालीन राजा जो था जमोरिन था, जो उसको स्वागत किया था, जिसमें कालीकट के तट पर वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में डेट क्या था? सत्रह मई, सत्रह या बीस मई, ठीक है, दो डेट देता है, लेकिन सत्रह मई ध्यान रखिएगा। सत्रह मई को चौदह सौ अंठानवे में कालीकट बंदरगाह पहुंचा था, जहां पर जमोरिन राजा ने उसका भव्य तरीके से स्वागत किया था, ठीक है। भारत वास्को डी गामा के भारत से भारत आगमन से पूर्व चौदह सौ सतासी में बार्थोलोम्यू दियाज नामक पुर्तगाली अफ्रीकी के अफ्रीका के दक्षिणी सिरे तक पहुंचा तथा इस स्थान को Cape of Hope, Cape of Good Hope नाम से नाम प्रदान किया गया। पुर्तगाली कंपनी की स्थापना, पुर्तगाली कंपनी की स्थापना एस्तादो द इंडिया के नाम से चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में की गई थी। मतलब पुर्तगाली कंपनी की जो स्थापना, स्थापना हुई थी एस्तादो द इंडिया के नाम से चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में किया गया था, ठीक है। भारत में प्रथम पुर्तगाली किले की स्थापना पंद्रह सौ तीन में हुआ था। आखिर इंडिया में जो पुर्तगाली, पुर्तगाल का पहला जो, अ, किले का स्थापना हुआ था पंद्रह सौ तीन ईस्वी में हुआ था, ठीक है। एस्तादो द इंडिया कंपनी का स्थापना चौदह सौ अंठानवे हुआ, पुर्तगाली कंपनी का स्थापना चौदह सौ अंठानवे में हुआ। इंडिया में सबसे पहले जो कोचीन में किला जो स्थापित किया था वो पंद्रह सौ तीन में कोचीन में किया, और द्वितीय किला का स्थापना पंद्रह सौ पाँच में किया, ठीक है। कितना, दो वर्ष बाद ही वो कन्नूर में किया था। प्रथम गवर्नर के रूप में फ्रांसीसी फ्रांसिस्को दी अल्मीडा का प्रथम आगमन भारत पर कब हुआ? पंद्रह सौ पाँच में हुआ था। अल्मीडा द्वारा भारत में नीले या शांत जल नीति की ब्लू वाटर पॉलिसी, ठीक है, एक क्या लाया था? Blue water policy. Blue water policy किसके द्वारा लाया गया था? तो वो था Francisco de Almeida. Francisco de Almeida के द्वारा ब्लू वाटर पॉलिसी लाया गया था, मतलब नीले या शांत जल की नीति लाया गया था। कब लाया था वो, कब आया था वो फ्रांसिस्को दी अल्मीडा? 1505 ईस्वी में आया था। 1505 ईस्वी में। 1509 में अल्फांसो दी अल्बुकर्क अगले पुर्तगाली बनकर आया था। अगला जो पुर्तगाली गवर्नर था अल्बुकर्क था, ठीक है, अल्फांसो दी अल्बुकर्क। पहला कौन था? Francisco de Almeida. Francisco de Almeida पहला था, दूसरा अल्फांसो दी अल्बुकर्क था, जिसे भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। भारत में वास्तविक संस्थापक जो माना जाता है पुर्तगालियों का, वो आपका था Albuquerque, Francisco sorry Alfonso de Albuquerque वास्तविक संस्थापक माना जाता है। 1510 ईस्वी में अल्बुकर्क ने गोवा को बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से छीनकर, कब? 1510 में अल्बुकर्क ने गोवा के, गोवा को बीजापुर से, बीजापुर के शासक से छीनकर अपने नियंत्रण में ले लिया। उस समय बीजापुर का शासक कौन था? यूसुफ आदिल शाह था, ठीक है, उसे छीनकर अपने अधीन कर लिया। अल्बुकर्क ने 1511 ईस्वी में मलक्का तथा 1515 ईस्वी में फारस की खाड़ी में स्थित हॉर्मुज पर भी अधिकार कर लिया। हॉर्मुज जान रहे हैं, ठीक है, हर कोई जानते हो, मलक्का तथा 1515 ईस्वी में फारस की खाड़ी में स्थित है हॉर्मुज, हॉर्मुज, हॉर्मुज जल संधि, उसको अपने कब्जे में कर लिया, ठीक है। इसी समय हिंदू महिलाओं के साथ विवाह की नीति अपनाई। वो चाहता था अल्बुकर्क ताकि लोग उस पर भेदभाव ना करें, ताकि लोग ना समझे कि वो विदेशी है, यूरोपियन है, वो दूसरे यहाँ से व्यापार करने आया। लोगों से रिश्ता बढ़ाना चालू कर दिया। रिश्ता बढ़ाने से लोगों को अपनेपन, अपनापन आएगा, प्लस में वो भेदभाव की स्थिति दूर होगी और लोगों को उनके प्रति विश्वास, विश्वास की अनुभूति भी, अनुभूति भी होगी। नीनो डी कुन्हा अगला पुर्तगाली गवर्नर बनकर आया। अगला जो आपका पुर्तगाली गवर्नर था नीनो डी कुन्हा था। पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में भारत आया था वो। 1530 ईस्वी में कुन्हा ने पुर्तगालियों की औपचारिक राजधानी कोचीन से गोवा स्थानांतरित कर दी, ठीक है। इन लोगों का जो पहला था अगला पुर्तगाली गवर्नर पंद्रह सौ उनतीस में आया। इसका जो औपचारिक राजधानी कोचीन था, ठीक है, कोचीन से स्थानांतरित करके गोवा कर दिया। किसने किया था? नीनो डी कुन्हा के द्वारा किया गया था। कुन्हा ने हुगली और सेंट टोमे में पुर्तगाली बस्तियों को स्थापित किया। कहाँ पर? कुन्हा ने हुगली, ठीक है, हुगली और टोमे में पुर्तगाली बस्तियों का पुर्तगाली बस्तियों को स्थापित किया। पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में बसीन तथा 1535 में दीव पर भी अधिकार कर लिया, ठीक है, वही दमन दीव आपका, उस पर अधिकार कर लिया। पंद्रह में बसीन को अधिकार कर लिया और 1535 में दीव पर अधिकार कर लिया। उसके बाद आपका बंगाल के शासक महमूद शाह ने पुर्तगालियों को 1536 ईस्वी में चटगांव और सतगावा में फैक्ट्री खोलने की अनुमति दी। अब महमूद शाह था बंगाल के शासक, उसने पुर्तगालियों को 1536 ईस्वी में, ठीक है, 1536 में आपको चटगांव और सतगांव में फैक्ट्री खोलने की अनुमति दे दी। साथ ही अकबर ने हुगली तथा शाहजहां ने बुंदेल में कारखाना खोलने की अनुमति दे दी। उसी साथ ही अकबर जो था, अकबर ने हुगली में उसको खोलने के लिए अनुमति दी है तथा शाहजहां ने बुंदेल में कारखाना खोलने की अनुमति दी। किसको? पुर्तगालियों को। भारत में प्रथम पादरी फ्रांसिस्को जेवियर का आगमन आगमन पुर्तगाली गवर्नर अल्फांसो डिसूजा के समय हुआ। किसके समय पर? जो पादरी था, प्रथम पादरी फ्रांसिस्को जेवियर का आगमन पुर्तगाली गवर्नर अल्फांसो डिसूजा के समय हुआ था। पुर्तगाली पूर्वी एशियाई देशों से व्यापार हेतु नागपट्टनम बंदरगाह का प्रयोग करते थे। पूर्वी एशियाई देशों से व्यापार करने के लिए, ठीक है, पूर्वी एशियाई देशों से व्यापार करने हेतु नागपट्टनम बंदरगाह का प्रयोग करते थे। साथ ही मसूलीपट्टनम, पुलिकट शहरों से वस्त्रों का निर्यात किया जाता था। पुर्तगालियों ने कार्टेज अरमोडा काफिला पद्धति का प्रयोग किया, जिसके अंतर्गत हिम हिंद महासागर का प्रयोग कर, करने वाले प्रत्येक जहाज़ को शुल्क अदा करना होता था। कोई भी जहाज़ अगर हिंद महासागर से कोई भी व्यापार करता था तो उसको शुल्क अदा करना पड़ता था। मुगल शासक अकबर को भी पुर्तगालियों से कार्टेज लेना होता था। समझ सकते हैं कि पुर्तगाली कितना अपने आप को मतलब ताकतवर होते जा रहे थे पूरी तरह से। जब मुगल के बादशाह उसको कार्टे कार्टेज देना पड़ता था, ये सोचने वाली बात है। 1632 ईस्वी में शाहजहां ने हुगली को पुर्तगालियों के अधीन से छीना। कब? 1632 में शाहजहां ने हुगली को पुर्तगालियों से छीन लिया, अपने अधिकार में ले लिया। सोलह ईस्वी में चटगांव से समुद्री लुटे लुटेरों का अंग्रेज औरंगजेब ने सफाया किया। कब किया था? सोलह ईस्वी में चटगांव से समुद्री लुटेरों का अंग्रेजों ने सफाया किया। अब देखिए, भारत में तंबाकू, लाल मिर्च की खेती, जहाज़ निर्माण, प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत पुर्तगालियों ने ही की थी। ये सोचने वाली बात है। सारा जो बीज बोने वाला वो पुर्तगाली ही थे, क्योंकि तंबाकू का उत्पादन उसी के समय आरंभ हुआ, लाल मिर्च की खेती भी उसी के समय, जहाज़ निर्माण जहाज़ निर्माण में भी बहुत आगे थे उन लोग, पुर्तगाली लोग। प्रिंटिंग प्रेस की भी शुरुआत उसी समय हुआ था, पुर्तगालियों के द्वारा ही किया गया था। पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में गोवा में प्रथम प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना हुई। कब हुआ था प्रिंटिंग प्रेस की प्रथम स्थापना? पंद्रह सौ छप्पन में। वो कहाँ हुआ था? गोवा में। प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में गोवा में प्रथम प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना हुई थी। भारत में गोथिक स्थापत्य कला पुर्तगालियों की ही देन है। गोथिक स्थापत्य कला जो है वो पुर्तगालियों की ही देन है, ठीक है। पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में गोवा में प्रथम प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना हुई थी। ये सब ध्यान देने योग्य है। पीटी बेसिस से पीटी के लिए आपको ये सब डेट पूछ दिए जाते हैं अक्सर, अलग अलग स्टेट पीसीएस में ये सब पूछे जाते हैं। अब तो यूपीएससी बहुत चेंज हो चुका है, यूपीएससी में तो अब स्टैंडर्ड ही ऊपर उठा चुका है। पीसीएस में अक्सर ये सब क्वेश्चन पूछ देते हैं, जैसे एस्तादो द इंडिया, ये यूरोपीय कंपनी था पुर्तगाल का, चौदह सौ अंठानवे में इसका स्थापना हुआ था। और उसके बाद था British East India Company Great Britain पंद्रह सौ निन्यानवे में हुआ था इसका स्थापना। ये आपका डच कंपनी है, डच कंपनी का सोलह सौ दो में हुआ था। ये डेनमार्क की कंपनी थी, उसका सोलह सौ सोलह में हुआ था। फ्रांस की कंपनी थी, उसका सोलह सौ चौंसठ में हुआ था, ठीक है। पहला था पुर्तगाली कंपनी चौदह सौ अंठानवे, दूसरा ब्रिटेन था पंद्रह सौ निन्यानवे, डच कंपनी था सोलह सौ दो, डेनमार्क था सोलह सौ सोलह, फ्रांस की कंपनी थी सोलह सौ चौंसठ, ठीक है। चलिए अब डचों का आगमन देखते हैं। डचों का आगमन भारत में, ठीक है, कब हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्या कारण रहा, क्या कहाँ जीते, कहाँ विफल हुए, ये सब सारे आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नीदरलैंड या हॉलैंड के निवासी पुर्तगाली के पश्चात, पुर्तगालियों के पश्चात भारत आए। नीदरलैंड या हॉलैंड के निवासी पुर्तगालियों के पश्चात भारत आए। पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में कॉर्नेलिस डी हाउटमैन भारत आने वाला प्रथम डच नागरिक था। कौन था पहला? पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में कॉर्नेलिस डी हाउटमैन भारत आने वाला प्रथम डच नागरिक था। सोलह सौ दो ईस्वी में डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना वेरिंगदे ओस्ट, चलिए क्या नाम था, ओरिंगदे ओस्ट इन डिचे कंपनी के नाम से किया गया था, ठीक है। क्या नाम था? हिंदी में साला अल्टर ही दिखता है, अंग्रेजी चलिए देख लीजिए।
और इंगदे ओस्टिन डिचे कंपनी, ठीक है, के नाम से किया गया। भारत में डच, भारत में प्रथम डच फैक्ट्री की स्थापना मछलीपट्टनम में 1605 में ईस्वी में हुआ था। भारत में डच फैक्ट्री की स्थापना कब हुई थी? मछलीपट्टनम में पहला हुआ था 1605 ईस्वी में। भारत को वस्त्र निर्यात का केंद्र बनाने का श्रेय डचों को ही जाता है। डचों ने ही सबसे पहले भारत को वस्त्र निर्यात का केंद्र बनवाया, बनाया था। सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में बेदरा के युद्ध में अंग्रेजों द्वारा डचों को पराजित किया गया। पंद्रह, सत्रह सौ सत्रह सौ उनसठ में बेदरा के युद्ध में अंग्रेजों द्वारा डचों को पराजय हुआ। इस युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व क्लाइव कर रहा था। वही सत्रह सौ संतावन के बाद, ठीक है, सत्रह सौ संतावन के बाद उनसठ में, ठीक है, आपका बेदरा के युद्ध में डचों की पराजय हुई, क्लाइव उसका नेतृत्व कर रहा था। डचों की पराजय का मुख्य कारण नौसैनिक शक्ति का कमजोर होना था। डच आखिर कमजोर, डच पराजय हुए उसके पीछे रीजन था आपका नौसैनिक का कमजोर होना, शक्ति का कमजोर होना। अंग्रेजों का भारत आगमन, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के साथ इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम द्वारा 1600 ईस्वी में एक चार्टर के माध्यम से कंपनी को 15 वर्षों के लिए, कितना के लिए? 15 वर्षों के लिए यहाँ पर व्यापार करने के लिए आए थे अंग्रेज लोग। पूर्वी देशों से व्यापार करने का एकाधिकार पत्र प्रदान किया। इसके पश्चात 1609 ईस्वी में नवीन चार्टर के द्वारा इसके विशेषाधिकार को अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दिया। 1609 ईस्वी में नवीन चार्टर लाया गया। उस चार्टर में बताया गया कि अब अनिश्चित काल तक व्यापार कर सकते हैं, ठीक है, विशेषाधिकार के को अनिश्चित काल तक के लिए बढ़ा दिया गया। 1608 ईस्वी में ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम, कितना? 1608 ईस्वी में ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम ने भारत में व्यापारिक कोठियों को स्थापित करने के उद्देश्य से captain William captain William Hawkins को जहांगीर के दरबार में भेजा, ठीक है। अब चाहते थे अंग्रेज कि हम लोग यहाँ पर फैक्ट्री अपना स्थापित करें। ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम ने, जेम्स प्रथम के द्वारा भेजा गया विलियम हॉकिंस को कि जाइए वहाँ पर दरबार में जाइए, दरबार में अनुमति लीजिए कि हम लोग यहाँ पर फैक्ट्री खोलना चाहते हैं, ठीक है। तो जेम्स प्रथम ने भारत में व्यापारिक कोठियों को स्थापित करने के लिए कैप्टन विलियम हॉकिंस को जहांगीर के दरबार में भेजा था। जहांगीर के दरबार में गया, जहाँ पर अंग्रेजों को अस्थायी कारखाना स्थापित करने की अनुमति सोलह सौ तेरह ईस्वी में प्रदान की गई। अस्थायी रूप से सोलह सौ तेरह में उसको अनुमति मिला, ठीक है। फलस्वरूप सूरत में अस्थायी कारखाना खुला, ठीक है।
इसी दौरान 1611 ईस्वी में, ठीक है, ये कब खुला था? आपका 1613 में खुला था। उसी दौरान आपका 1611 ईस्वी में अंग्रेजों ने मछलीपट्टनम में व्यापारिक कोठी की स्थापना की थी। इससे पहले ही कर दिया था व्यापारिक कोठी, लेकिन वो आधिकारिक रूप से पूरी तरह से खुल चुका था, चूँकि यहाँ पर ये फलस्वरूप सोलह सौ तेरह ईस्वी में अस्थायी रूप से खोल दिया गया था। चलिए ठीक है। जहांगीर के समय 1615 ईस्वी में आए सर टॉमस रो को मुगल सम्राट, साम्राज्य के सभी भागों में व्यापारिक कोठियों की स्थापना करने का अधिकार प्रदान किया गया था। 1615 ईस्वी में सर टॉमस रो मुगल साम्राज्य के सभी भागों में व्यापारिक कोठियों की स्थापना का अधिकार पत्र प्रदान किया गया था, कर दिया गया था। 1640 1640 ईस्वी में अंग्रेजों ने विजयनगर शासक के प्रतिनिधि चंद्रगिरी के राजा से मद्रास को हड़प लिया। 1640 ईस्वी में अंग्रेजों ने विजयनगर के शासक के प्रतिनिधि चंद्रगिरी के राजा से मद्रास को हड़प लिया। किसको? मद्रास को हड़प लिया। वहाँ फोर्ट सेंट जॉर्ज का निर्माण करवाकर किलेबंदी की। ठीक है, वहाँ पर किलेबंदी कर दिया उसको हड़प कर। अंग्रेजों ने बंगाल में अपनी प्रथम कोठी की स्थापना सोलह सौ इक्यावन में किया था। अंग्रेजों ने बंगाल में जो प्रथम कोठी जो स्थापित किया था, फैक्ट्री खोली थी, वो आपका सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में हुगली में शाह शुजा की अनुमति से की थी। शाह शुजा उस समय वहाँ का शासक था, उससे अनुमति के बाद वहाँ कोठी स्थापित की थी। कितना? सोलह सौ इक्यासी, सॉरी, सोलह सौ इक्यावन में हुगली में शाह शुजा की अनुमति से की थी। इसी वर्ष शाह शुजा ने तीन हजार रुपये वार्षिक में अंग्रेजों को बंगाल, बिहार, उड़ीसा में मुफ्त व्यापार की अनुमति भी प्रदान की। शाह शुजा की अनुमति से ही तीन हजार वार्षिक, तीन हजार रुपये वार्षिक अंग्रेज को, अंग्रेज शाह शुजा को दे देते थे, जिससे बंगाल, बिहार, उड़ीसा में पूरी तरह से अनुमति उसको मिल गया कि जाइए व्यापार कीजिए, पूरी तरह से मुफ्त व्यापार कीजिए। तीन हज़ार सिर्फ आप सालाना हमको दे दीजिएगा, बाकी जितना आपको व्यापार करना है बंगाल, बिहार, उड़ीसा में बेफिक्र होकर कीजिए, कोई रोक टोक नहीं था। सोलह सौ इकसठ ईस्वी में इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स द्वितीय का विवाह पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन से हुआ। अब सोलह सौ इकसठ ईस्वी में दस साल बाद इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स द्वितीय का विवाह, इंग्लैंड के जो सम्राट थे चार्ल्स द्वितीय का विवाह पुर्तगाली पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन से हुआ, ठीक है? किससे हुआ? कैथरीन से हुआ, पुर्तगाली राजकुमारी, जिसके परिणाम स्वरूप चार्ल्स को बम्बई पुर्तगाल ने दहेज के रूप में भेंट किया। अब जो पुर्तगाली था, पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन से शादी हुआ उसका, ठीक है, उसको दहेज में क्या मिल गया? बम्बई। बम्बई किसका है? इंडिया का। दहेज में कौन बांट रहा है? ये अंग्रेज लोग, पुर्तगाली लोग, पुर्तगाली बांट रहा है अंग्रेज को, जाओ ले लो भाई, दहेज में हम तुमको दे रहे हैं। अंग्रेज को दे दिया क्या? दहेज में दे दिया पुर्त आपका बम्बई को, है इंडिया का, सारा चीज़ इंडिया का, बांट रहा है कोई और। बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना बन के घूम रहा है भाई साहब। देखने वाली बात है कि इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स द्वितीय की शादी होती है, है वो इंग्लैंड का राजा, और यहाँ पर क्या दहेज में कौन दे रहा है? इंडिया, इंडिया के अंश बम्बई को दहेज में पुर्तगाली देता है, ठीक है। सोलह सौ छियासी ईस्वी में अंग्रेजों द्वारा हुगलो, हुगली को लूटने पर, सोलह सौ छियासी ईस्वी में अंग्रेजों द्वारा हुगली को लूटने पर मुगल मुगल सेनाओं से संघर्ष हुआ। हुगली में जब लूट रहे थे सोलह सौ छियासी में अंग्रेजों द्वारा लूट रहे थे तो मुगल सेनाओं से उसका संघर्ष हुआ, जिससे कंपनी को सूरत, मछलीपट्टनम, विशाखापट्टनम आदि से अपने अधिकार खोने पड़े। अब देखिए हुआ ये कि अंग्रेज हुगली लूटने चले थे, ठीक है, मुगलों से संघर्ष हुआ। संघर्ष में सूरत, मछलीपट्टनम, विशाखापट्टनम अपने हाथ से गंवा बैठते हैं, खो बैठते हैं, ठीक है। लेकिन अंग्रेजों द्वारा माफ़ी मांगने पर औरंगजेब ने हर्जाना लेकर पुनः व्यापार करने का अधिकार दे दिया। अब चलिए देखिए औरंगजेब से गलती क्या हुआ, इन लोग को उदंडता बढ़ती जा रही थी अंग्रेजों का, लेकिन ये लोग समझ नहीं पाए। अब देखिए हुगली को लूटने चले थे, वहाँ तो राजा राजा था औरंगजेब। अब देखिए इन लोगों की हिम्मत, लूटने चला लेकिन हार गए उन लोग, हार गए। लेकिन उन लोग को क्या हुआ, जुर्माना लगा दिया, जुर्माना दो, इतना जुर्माना लगाने के बाद फिर से वो वापस लौटा दिया। सूरत को, मछलीपट्टनम, विशाखापट्टनम आदि के अधिकार खो पड़े थे, लेकिन सारा फिर वापस लौटा दिया। सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में शाही फरमान के द्वारा औरंगजेब ने तीन हजार रुपये वार्षिक राशि के बदले बंगाल में कंपनी को चुंगी रहित व्यापार की अनुमति दी। अब ये भी वही किया जो पहले वो किया था शाह शुजा के द्वारा, ठीक है। अब ये आता है तीन हज़ार रुपया वार्षिक लेता है कि जाइए बंगाल में आप व्यापार कीजिए बिना चुंगी रहित। अब कोई चुंगी नहीं देना आपको, कोई कर नहीं देना है, व्यापार बेफिक्र होकर कीजिए। अब ये सब बेफिक्र होकर करने लगे। इसके अलावा सोलह सौ अंठानवे ईस्वी में कंपनी को सुतनाती, सुतानाती, यहाँ सुतानाती है, चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। कालीघाट, गोविंदपुर की जमींदारी प्राप्त हो गई, ठीक है। इसके अलावा सोलह सौ अंठानवे में कंपनी को सुतानाती, कालीघाट, गोविंदपुर की जमींदारी प्राप्त हो गई, जहाँ जॉब चार्नक ने कलकत्ता नगर की स्थापना की थी। कलकत्ता नगर की स्थापना किसने की थी? जॉब चार्नक ने कलकत्ता नगर की स्थापना की थी। अब वहाँ पर क्या हो गया, इन लोगों को सुतानाती, कालीघाट और गोविंदपुर की जमींदारी प्राप्त हो गई। किसको? कंपनी को। कंपनी द्वारा कलकत्ता में फोर्ट विलियम किले का निर्माण करवाया गया। अब कलकत्ता में फोर्ट विलियम का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? अंग्रेजों के द्वारा। इसके पश्चात फर्रुखसियर, फर्रुखसियर द्वारा भी कंपनी को व्यापार रियायतें प्रदान की, की गई, जिसके लिए 1717 में मैग्ना कार्टा जारी किया गया। मैग्ना कार्टा मतलब यानी कि कोई भी व्यापार आप कर सकते हैं, सिर्फ एक फरमान जारी कर दिया गया कि फरमान जारी किया गया कि आप जहाँ भी व्यापार करना है, कंपनी के जितने भी व्यक्ति थे अधिकारियों के द्वारा बिना चुंगी कर दिए हुए आप व्यापार कर सकते थे, ठीक है। फर्रुखसियर के द्वारा ये फरमान जारी किया गया, ठीक है, जिसे मैग्ना कार्टा कहा जाता है। भारत में फ्रांसीसी शक्ति का आगमन, भारत में फ्रांसीसी शक्ति का आगमन कब से हुआ वो तो आपको बताएंगे। भारत में अन्य यूरोपीय कंपनियों की तुलना में सबसे अंत में फ्रांसीसियों ने प्रवेश किया। समझने वाली बात है, सबसे अंत में यूरोपीय कंपनियों में सबसे अंत में कौन आया था? फ्रांसीसी आए। सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में फ्रांसीसी कंपनी की स्थापना लुई चौदहवें के शासनकाल में फ्रांसीसी मंत्री कोलबर्ट द्वारा की गई थी, जो एक सरकारी कंपनी थी। ये क्या था? सरकारी कंपनी था, ठीक है। चौदहवें लुई चौदहवें के शासनकाल में हुआ था इसका, ठीक है। उसका जो फ्रांसीसी मंत्री था कोलबर्ट द्वारा की गई थी, एक सरकारी कंपनी थी। सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में सूरत में फ्रांस ने अपनी पहली कोठी कहाँ पर? सूरत में। फ्रांस ने सोलह सौ अड़सठ में सूरत में पहली फैक्ट्री कोठी स्थापित किया था। इसके पश्चात सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में फ्रांसीसियों ने भारत के पूर्वी तट, पूर्वी तट पर मछलीपट्टनम में अपना कारखाना स्थापित किया। कब? सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में पूर्वी तट में मछलीपट्टनम में अपना कारखाना स्थापित किया। पौंडीचेरी नगर, पौंडीचेरी नगर की स्थापना फ्रांस के फ्रेंकोइस मार्टिन द्वारा सोलह सौ तिहत्तर ईस्वी में की गई, जिसे डचों ने सोलह सौ तिरानवे ईस्वी में अपने अधिकार में ले लिया, किंतु सोलह सौ संतानवे ईस्वी में रिजविक समझौते के अनुसार पुनः फ्रांस को दे दिया गया। ठीक है, पौंडीचेरी नगर की स्थापना फ्रांस फ्रेंकोइस मार्टिन के द्वारा किया गया था सोलह सौ तिहत्तर ईस्वी में, लेकिन डच उसको अपने अंदर ले लिया, अपने अधिकार में ले लिया सोलह सौ संतानवे में। रिजविक समझौते के द्वारा फ्रांस को फिर से दोबारा पुनः उसको सौंप दिया गया। इसी प्रकार 1690 में मुगल गवर्नर ने, मुगल गवर्नर से चंद्रनगर फ्रांसीसी कंपनी को प्राप्त हुआ। ठीक है, इसी प्रकार 1690 ईस्वी में मुगल गवर्नर से चंद्रनगर फ्रांसीसी कंपनी को प्राप्त हुआ। 1742 ईस्वी तक फ्रांसीसियों ने अपनी गतिविधियों को व्यापार तक ही सीमित रखा, लेकिन 1742 ईस्वी के पश्चात फ्रांसीसी कंपनी ने भारत में साम्राज्य विस्तार की योजना बनाना शुरू किया। ठीक है, अब धीरे धीरे देखिए महत्वाकांक्षा इन लोगों को बढ़ते जा रहा है। 1742 ईस्वी के पश्चात फ्रांसीसी कंपनी ने भारत में साम्राज्य विस्तार की योजना बनाना शुरू कर दिया। इसी का परिणाम था 1742 ईस्वी में डुप्ले को फ्रांसीसी गवर्नर के रूप में नियुक्त करके भारत भेजा गया। ठीक है, इसी का परिणाम था कि 1742 ईस्वी में डुप्ले को फ्रांसीसी गवर्नर के रूप में इंडिया भेजा गया। डुप्ले एक बहुत महत्वाकांक्षी गवर्नर था। ठीक है, बहुत ही सब, बहुत ही क्या बोलते हैं उसको जी, बहुत ही तेज तर्रार गवर्नर था। ठीक है, डुप्ले ने ही भारत में सहायक संधि प्रथा को पहली बार स्थापित किया था। सोचने वाली बात है, सहायक संधि जो लाने वाला था पहला व्यक्ति था वो आपका डुप्ले था। डुप्ले ही था जो सहायक संधि सबसे पहले इंडिया में लाया था। ठीक है, बहुत ही योग्य शासक था भाई सब डुप्ले इंडिया का। अठारहवीं शताब्दी में फ्रांस की व्यापारिक तथा राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं ने अंग्रेजों तथा फ्रांसीसियों के मध्य कर्नाटक युद्ध की नींव रखने का काम किया। ठीक है, महत्वाकांक्षा के कारण अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य कर्नाटक की, कर्नाटक युद्ध की नींव रखी गई। सत, जिसमें 1760 ईस्वी में वांडीवास का युद्ध हुआ। वांडीवास के युद्ध में फ्रांसीसी निर्णायक रूप से उनका हार हुआ। सत्रह सौ सत्रह सौ सत्तावन की क्रांति उसी समय हुई थी। ठीक है, प्लासी का युद्ध उसी के कुछ समय बाद, तीन वर्षों के बाद आपका कर्नाटक युद्ध हुआ। ठीक है, उसी समय वांडीवास का युद्ध हुआ 1760 में। वांडीवास के युद्ध में फ्रांसीसी निर्णायक रूप से हार हुआ, पूरी तरह से उनका यहाँ से सफाया हो चुका, समाप्त हो चुका। अब अंग्रेज पूरी तरह से ताकतवर हो चुके थे। 1705 में भारत में यूरोपीय कंपनियों के व्यापारिक केंद्र कहाँ कहाँ था वो आपका दिया गया है। ठीक है, देख लीजिएगा, ये सारे अंग्रेज के हैं। चलिए अब पहला आते हैं आंग्ल फ्रांसीसी संघर्ष। अंग्रेजों और फ्रांसीसी के बीच संघर्ष हुआ, प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ 1746 से 1748 के बीच में। कारण था आपका ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध का भारत में विस्तार, ठीक है, ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध का भारत में विस्तार। परिणाम हुआ ऑक्सला सेपेल की संधि, इसका परिणाम, ठीक है, इसकी संधि हुई इसमें। अब द्वितीय कर्नाटक युद्ध हुआ था सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन के बीच में, हैदराबाद और कर्नाटक के विवादास्पद उत्तराधिकारियों के मुद्दे पर हुआ था। इसका परिणाम हुआ पौंडीचेरी की संधि हुई इसमें। तृतीय कर्नाटक युद्ध आपका सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी के बीच हुआ। कारण रहा आपका ये सप्तवर्षीय युद्ध था, ठीक है, भारत सप्तवर्षीय युद्ध था, भारत का विस्तार हुआ, युद्ध का भारत में विस्तार हुआ, परिणाम हुआ पेरिस की संधि। चलिए अब कर्नाटक युद्ध देखते हैं पूरी तरह से, आखिर किन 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 के बीच में किसका जीत हुआ किसका हार हुआ। अब प्रथम कर्नाटक युद्ध आपका जो हुआ फर्स्ट कर्नाटक वार 1746 से 48 के बीच में हुआ, ठीक है। 1740 ईस्वी में शुरू हुए ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध। 1740 में ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध प्रारंभ हुआ। भारत में विस्तार प्रथम कर्नाटक युद्ध के रूप में हुआ। भारत में जो विस्तार हुआ प्रथम कर्नाटक युद्ध के रूप में हुआ। इस युद्ध का तत्कालिक कारक जो था अंग्रेज अधिकारी कैप्टन बार्नेट के नेतृत्व में ब्रिटिश नौसेना द्वारा कुछ फ्रांसीसी जलपोत पर अधिकार कर लेना था। इस जो युद्ध का जो शुरुआत होने का रीजन जो था, कैप्टन बार्नेट के नेतृत्व में ब्रिटिश नौसेना द्वारा कुछ फ्रांसीसी जलपोत पर अधिकार कर लेते हैं, ठीक है, अंग्रेजों के कुछ अधिकारियों के द्वारा फ्रांसीसी जलपोत पर अधिकार कर लेते हैं। इस समय पौंडीचेरी का फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले तथा मद्रास का ब्रिटिश गवर्नर मॉर्स था। बोले थे ना कि डुप्ले बहुत ही महत्वाकांक्षी और बहुत ही योग्य शासक था, मतलब गवर्नर था। अब ये हुआ कि अंग्रेज तो फ्रांसीसी जहाज को जलपोत को अपने अधिकार में ले लिया था। इस समय पौंडीचेरी पर फ्रांसीसी गवर्नर कौन था? डुप्ले था। मद्रास का ब्रिटिश गवर्नर मॉर्स था। 1746 ईस्वी में फ्रेंच गवर्नर जनरल डुप्ले ने मॉरिशस के फ्रांसीसी गवर्नर ला बुर्डेने की सहायता से मद्रास को अपने अधिकार में ले लिया। चलिए वहाँ जब जलपोत उसके मद्रास को मैं गवर्नर उसको अपने अधीन कर लिया था तो गवर्नर ने, सॉरी, डुप्ले ने मद्रास को ही अपने अधीन ले लिया। इसके पश्चात ब्रिटिश गवर्नर मोर्स ने आत्मसमर्पण कर दिया। ब्रिटिश गवर्नर था मोर्स, आत्मसमर्पण कर दिया वहाँ पर आपका। इसी दौरान सेंट टोमे अडियार नदी के तट पर स्थित है। सेंट टोमे कहाँ पर है? अडियार नदी के तट पर स्थित है। नामक युद्ध कैप्टन पैराडाइज के नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना तथा कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन के नेतृत्व में भारतीय सेना के मध्य लड़ा गया। ठीक है, फ्रांसीसी सेना तथा कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन के नेतृत्व में भारतीय सेना के मध्य लड़ा गया। यह युद्ध फ्रांसीसियों द्वारा मद्रास को विजित कर लेने के कारण हुआ। ठीक है, मद्रास को चूँकि फ्रांसीसी विजित विजित कर लिए थे, जीत लिए थे, जिससे फ्रांसीसी सेना पुनः विजयी रही। मद्रास को विजित करने तथा नवाब की सेना को परास्त करने के पश्चात फ्रांसीसियों की महत्वाकांक्षाएँ बढ़ गई। अब फ्रांसीसी की महत्वाकांक्षा बढ़ गई चूँकि मद्रास को जीत ले, जीत लिया। अब इतना ही नहीं, अनवरुद्दीन की सेना को हरा भी दिया था वो, तो अब उसकी महत्वाकांक्षा क्या है, दिनों दिन बढ़ते जा रही थी। इसी के पश्चात डुप्ले ने अंग्रेजों की एक बस्ती फोर्ट सेंट डेविड को विजित करने का प्रयास किया, किंतु सफल नहीं हो सका। अब ये हुआ कि अंग्रेजों के फोर्ट सेंट डेविड को भी विजित करने का प्रयास किया, लेकिन वो सफल नहीं पाया, लेकिन उसने ये कोशिश ज़रूर की। वहीं दूसरी तरफ इसी दौरान अंग्रेजों ने पौंडीचेरी को घेरा डाला, किंतु सफल नहीं हो सके। वहीं दूसरी तरफ इसी दौरान अंग्रेजों ने भी पौंडीचेरी को घेरा, किंतु सफल नहीं हो पाए, वो भी सफल नहीं हो पाया, ये भी सफल नहीं हो पाए। ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध की समाप्ति 1748 ईस्वी में ऑक्सला सेपेल की संधि से हुई, जिससे भारत में भी प्रथम कर्नाटक युद्ध समाप्त हो गया। अब आपका ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध में समाप्ति 1748 में हो गया ऑक्सला सेपेल की संधि के द्वारा, तो भारत में भी प्रथम कर्नाटक युद्ध समाप्त हो गया तथा मद्रास पुनः अंग्रेजों को वापस कर दिया। चूंकि मद्रास पर अधिकार डुप्ले के द्वारा कर लिया गया था फ्रांसीसी, फ्रांसीसियों के द्वारा, ठीक है, तो अब उसको वापस, चूंकि वो युद्ध समाप्त हो चुका था, युद्ध आपका समाप्त हो चुका था, जिसके कारण कर्नाटक युद्ध भी समाप्त हो गया और वो अंग्रेजों को फिर से वापस कर दिया गया मद्रास को।
इस प्रकार इस युद्ध में दोनों दल ब्रिटिश और फ्रांसीसी बराबरी पर रहे। अब इसमें कोई निर्णायक युद्ध हुआ ही नहीं, दोनों बराबर रहे, ना ये हारा ना ये जीता, ना ये जीता ना ये हारा। अब किंतु युद्ध ने भारतीय राजाओं की कमजोरियों को उजागर कर दिया। लेकिन इस युद्ध के कारण भारतीय राजाओं की जो कमजोरी थी वो उजागर कर दिया। लोग जान चुके थे कि जो इंडियन जो जितने भी राजा हैं वो ताकतवर उतना नहीं है जितना लोग सोच के रखे थे। वो उन लोगों को शक्ति का आभास हो चुका था इन कंपनियों को। फलतः फ्रांसीसी और अंग्रेजों ने भारत में साम्राज्य विस्तार का निश्चय किया। इसीलिए उन लोगों का मनोबल तो अब ऊंचा उठ चुका था। अब इन लोगों को लगने लगा कि हम लोगों को साम्राज्य विस्तार इंडिया में करना चाहिए, भारत में करना चाहिए। डुप्ले ने अपने असाधारण दक्षता और राजनीतिक चातुर्य का प्रदर्शन किया। अब डुप्ले था महत्वाकांक्षी, वो चाहता था कि हम और जगह अपना किला को विस्तारित करें, कंपनी को विस्तारित करें। इसके लिए वो तो पूरा चतुर था। वो स्थल पर फ्रांसीसी श्रेष्ठ रहे, जबकि अंग्रेजों ने नौसेना के महत्व को स्पष्ट दिया। स्थल पर फ्रांसीसी पूरा श्रेष्ठ रहे, लेकिन अंग्रेजों का जो ध्यान था वो आपका नौसेना पर था, ठीक है। चूँकि अंग्रेजों के नौसेना आज भी बहुत बेहतर है, उस समय भी बहुत बेहतर थी। चूँकि शासन करना है तो सबको पता था कि जितने भी व्यापार होंगे समुद्र के माध्यम से ही व्यापार हो रहे थे। तो नौसेना पर जिसका घर कब्जा हो गया पूरी तरह से, बढ़िया तरह से समझ लिया आप, पूरी तरह से अब इंडिया पर कब्जा करने के बराबर ही था। क्योंकि नौसेना पर जो भी परिवहन होगा, जितना भी आपका व्यापार होगा, सब नौसेना के माध्यम से, नौवहन के माध्यम से ही करना है। तो अंग्रेज नौका में, नौवहन में पूरे तरह से ताकतवर थे, तो जाहिर सी बात है वो लोग हमेशा स्तर अपना उठा के रख रहे थे। द्वितीय कर्नाटक युद्ध हुआ, उसका क्या रीजन था, चलिए देखते हैं। द्वितीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन के बीच में बीच में हुआ। हैदराबाद और कर्नाटक के विवादास्पद उत्तराधिकारियों के कारण कर्नाटक का द्वितीय युद्ध हुआ, ठीक है। किसके कारण हुआ? कर्नाटक और हैदराबाद के विवादास्पद उत्तराधिकारियों के कारण, विवादास्पद उत्तराधिकारियों के कारण कर्नाटक का द्वितीय युद्ध हुआ। चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में हैदराबाद दक्कन में आसफ जहाँ की मृत्यु के पश्चात नासिर जंग और मुजफ्फर जंग के मध्य कर्नाटक मध्य तथा कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन और उसके बहनोई चंदा साहिब के मध्य विवाद उत्पन्न हुआ, ठीक है। अब कौन सा जगह था? हैदराबाद। दक्कन में आसफ जहाँ की मृत्यु के पश्चात नासिर जंग और मुजफ्फर जंग के मध्य हुआ। ये दोनों के बीच में नासिर जंग हो रहा, किसके किसके बीच में हो रहा था? नासिर जंग और मुजफ्फर जंग के मध्य तथा कर्नाटक में, हैदराबाद में आपका नासिर जंग और मुजफ्फर जंग, कर्नाटक में अनवरुद्दीन और उसके बहनोई चंदा साहिब के मध्य विवाद उत्पन्न हुआ, ठीक है।
डुप्ले ने मुजफ्फर जंग और चंदा साहिब का समर्थन दिया। देखिए यहाँ पर आपका किसका दिया? मुजफ्फर जंग का। हैदराबाद में आपका मुजफ्फर जंग का डुप्ले साथ दिया और यहाँ पर कर्नाटक में आपका चंदा साहिब का, इसका बहनो, अनवरुद्दीन का बहनोई का समर्थन किया। वहीं दूसरी तरफ़, अब दूसरी तरफ़ अंग्रेज़ आ गए। हैदराबाद में अब नासिर जंग का ये लोग सपोर्ट करने लगा और दूसरी तरफ़ अनवरुद्दीन का, कर्नाटक में अनवरुद्दीन का सपोर्ट करने लगे। ठीक है, अब अब दो पाले में फ्रांसीसी और अंग्रेज़ बट गए। ठीक है, मुजफ्फर जंग मुजफ्फर जंग, चंदा साहिब और फ्रांसीसी सेना ने चौदह सौ, सॉरी, सत्रह सौ उनचास ईस्वी में अंबुर नामक स्थान पर अनवरुद्दीन को परास्त करके मार दिया। ठीक है, अनवरुद्दीन को मार दिया, ठीक है, परास्त करके। इसके पश्चात 1750 ईस्वी में नासिर जंग भी इस संघर्ष में मारा गया। अब इस जंग में नासिर जंग भी मारा गया। ठीक है, डुप्ले के नेतृत्व में हुई फ्रांसीसी सेना की जीत हुई। अब डुप्ले फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व कर रहा था, उसकी जीत हुई। मुजफ्फर जंग को मुजफ्फर जंग को दक्कन की सूबेदारी दिला दी। अब मुजफ्फर जंग को जो वादा किया था वो तो बोला लो भाई दक्कन तुम लो, दक्कन उसको साझेदारी दिला दी तथा चंदा साहिब को कर्नाटक का नवाब बना दिया। अब चंदा साहिब कर्नाटक का नवाब भी बन गया। अब पूरी तरह डुप्ले का बल्ले बल्ले हो गया। ठीक है, दोनों तरफ़ दो, दोनों जगह पर जीत गया वो और नेतृत्व करता वही था। अब अंग्रेज़ों की बुरी तरह से हार हुई। डुप्ले इस समय अपनी राजनीतिक शक्ति की पराकाष्ठा का पराकाष्ठा पर पहुँच चुका था। मतलब सर्वश्रेष्ठ जिसे बोला जाता है ना, इस राजनीति के पूरा उच्च सर्वश्रेष्ठ सीमा पर पहुँच चुका था, उसी तरह पूरा डुप्ले पहुँच चुका था। ठीक है, पराकाष्ठा पर पहुँच चुका था, शक्ति की पराकाष्ठा पर पहुँच चुका था। फ्रांसीसी शक्ति के पतन का दौर इसी युद्ध के दौरान प्रारंभ भी हो गया। अब फ्रांसीसी का शक्ति का युद्ध, फ्रांसीसी शक्ति के पतन का दौर भी इसी युद्ध के दौरान प्रारंभ हो गया। सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी में क्लाइव द्वारा अर्काट की, अर्काट को जीत लिया गया सत्रह सौ इक्यावन में। अब क्या हुआ, सत्रह सौ इक्यावन में ही क्लाइव आया, क्लाइव द्वारा अर्काट को जीत लिया गया तथा सत्रह सौ बावन में स्ट्रिंगर लॉरेंस के नेतृत्व में अंग्रेजों ने त्रिचन्नापल्ली को भी अपने अधिकार में ले लिया। अब त्रिचन्नापल्ली में फ्रांसीसियों की हार से फ्रांस तथा फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले को अपूर्णीय क्षति हुई। अब ये हुआ कि अब तो गिन गिन के बदला अंग्रेज ले रहे थे, अंग्रेज सेना, तो फ्रांसीसी की हार हुई वहाँ पर। ठीक है, अब इसी दौरान अंग्रेजों ने चंदा साहिब की हत्या कर दी। अब चंदा साहिब को भी हत्या कर दिया अंग्रेजों ने तथा मोहम्मद अली को कर्नाटक का नवाब बना दिया। अब तो दांव उल्टा पड़ रहा था। फ्रांसीसी सरकार ने डुप्ले को वापस बुला लिया। अब फ्रांसीसी सरकार पर, फ्रांसीसी सरकार डुप्ले पर पूरा फायर थे। अब फ्रांसीसी सरकार चूँकि अंग्रेज़ भी दबाव बनाए हुए थे उन लोगों के ऊपर, फ्रांसीसियों के ऊपर दबाव बनाया हुआ था कि इसी कारण डुप्ले को वापस बुला लिया गया, चूँकि खर्चा बढ़ा रहा था, डुप्ले हर जगह युद्ध करवा रहा था, जिसके कारण चूँकि कंपनी गवर्नमेंट की थी तो तो उसको वापस बुला लिया गया। कंपनी डुप्ले का जो, जो फ्रांसीसी कंपनी थी वो सरकार के अंडर था, तो सरकार चूँकि डुप्ले उसको खर्चा बढ़ा रहा था तो खर्चा डुप्ले को बुला लिया गया। अब तथा सत्रह सौ चौवन ईस्वी में गोडेहू को भारत में अगला फ्रांसीसी गवर्नर बनाकर भेजा। अब अब इसके बाद क्या होता है, डुप्ले को वापस तो बुला लेते हैं। सत्रह सौ चौवन ईस्वी में गोडेहू, चूँकि भाई साहब डुप्ले बहुत महत्वाकांक्षी और योग्य गवर्नर था, अब इसको उसके जगह पर गोडेहू को भेजा गया। ठीक है, चलिए देखते हैं गोडेहू क्या कमाल करता है। अब गोडेहू को अदूरदर्शी राजनीतिक था, वो तो दूरदर्शी देख ही नहीं सकता था आगे कि क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है, अदूरदर्शी था वो, जिसने भारत में आते ही अंग्रेजों के समझौते के लिए वार्ताएं शुरू कर दी। अब ये चालू हो गया वार्ताएं करने के लिए। अब कोई भी भाई जिसके सामने झुकेगा, जाहिर सी बात है वो झुकाएगा ही झुकाएगा। अब वार्ताएं करना चालू कर दिया है गोडेहू। अंततः सत्रह सौ पचपन ईस्वी में पौंडीचेरी की संधि से युद्ध विराम लगा। पौंडीचेरी की संधि की गई, सत्रह सौ पचपन ईस्वी में युद्ध विराम हो गया तथा युद्ध का परिणाम अंग्रेजों के पक्ष में रहा। ये युद्ध जो हुआ जाहिर सी बात है अंग्रेजों के पक्ष में रहा। इस संधि के प्रावधानों के अनुसार दोनों विदेशी शक्तियों ने निर्धारित किया कि भारतीय राज्यों के आंतरिक मामले में कोई हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। अब दोनों ने निर्धारित किया कि इंडिया का भारतीय भारतीय मामलों में, भारतीय राज्यों के आंतरिक मामले में, भारतीय राज्यों के आंतरिक मामले में कोई भी हस्तक्षेप नहीं करेगा तथा एक दूसरे के विजित प्रदेशों को वापस कर दिया गया। जो भी एक दूसरे में जीते थे, जो वो एक दूसरे में जिसका जिसका था उसको वापस लौटा दिया गया। किंतु शीघ्र ही सत्रह सौ छप्पन में फ्रांस और इंग्लैंड के मध्य शुरू हुए सप्तवर्षीय युद्ध में पौंडीचेरी की संधि को अप्रासंगिक कर दिया। अब क्या हुआ, सत्रह सौ छप्पन में फ्रांस और इंग्लैंड के मध्य शुरू हुए सप्तवर्षीय युद्ध ने पौंडीचेरी की संधि को अप्रासंगिक कर दिया। निष्कर्षतः इस युद्ध ने भारत में अंग्रेजों की स्थिति सुदृढ़ तथा फ्रांसीसी शक्ति कमजोर हो गई। ठीक है, ये तो होना ही था, क्योंकि ये तो दूरदर्शी था ही नहीं, डुप्ले को तो भेज दिया गया था। अब तृतीय कर्नाटक युद्ध शुरू होता है सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ तिरसठ में के बीच में। ठीक है, सत्रह सौ छप्पन ईस्वी ईस्वी में यूरोप के ऑस्ट्रिया तथा पर्सा के मध्य शुरू हुए सप्तवर्षीय का विस्तार भारत में तृतीय कर्नाटक युद्ध के रूप में हुआ। अब देखिए, लड़ाई कहाँ लड़ा जा रहा है? यूरोप के ऑस्ट्रिया और पर्सा के मध्य सप्तवर्षीय युद्ध स्टार्ट होता है, लेकिन उसका प्रभाव कहाँ देखा जाता है? इंडिया में, भारत में। वो किस रूप में? तृतीय कर्नाटक युद्ध के रूप में होता है। ठीक है, फ्रांस और अंग्रेजों के बीच में सप्तवर्षीय युद्ध में फ्रांस ने ऑस्ट्रिया तथा इंग्लैंड को प्रसा समर्थ, प्रसा को समर्थन दिया था। अब ये हुआ सप्तवर्षीय युद्ध में फ्रांस ने फ्रांस ने ऑस्ट्रिया को समर्थन किया, इंग्लैंड ने प्रसा को समर्थन किया। इसी दौरान इंग्लैंड के नेतृत्व में, इंग्लैंड ने क्लाइव के नेतृत्व में सत्रह सौ सत्तावन, हाँ सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी की लड़ाई बंगाल में विजित किया। ठीक है, इसी दौरान वहाँ पर आपका देख लिए सप्तवर्षीय सत्रह सौ छप्पन के स्टार्ट हो रहा है, सत्रह सौ सत्तावन में आपका तेईस जून कितना था, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी की युद्ध हुआ, जिसमें से निर्णायक रूप से पूरी तरह से देखा जाए तो अंग्रेजी जीते। ठीक है, सिराजुद्दौला बुरी तरह से हारा, उसमें विजित किया। फ्रांसीसियों की महत्वपूर्ण बस्ती चंद्रनगर पर भी अधिकार कर लिया। अब फ्रांसीसियों की चंद्रनगर पर बस्ती पर अधिकार कर लिया। तृतीय कर्नाटक युद्ध के दौरान सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में काउंट लाली ने फोर्ट सेंट डेविड को जीत लिया। कौन सा है? फोर्ट सेंट डेविड को जीत लिया। इसके पश्चात लाली ने मद्रास को घेर लिया। ठीक है, मद्रास को घेर लिया तथा अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए बुसी को हैदराबाद से बुला लिया। ठीक है, अब घेरने के बाद स्थिति इसकी मजबूत होगी, बुसी को वापस वहाँ पर बुला लिया। यहाँ देखिए, तृतीय कर्नाटक युद्ध के दौरान सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में काउंट लाली ने फोर्ट सेंट डेविड को जीत लिया। इसके पश्चात लाली ने मद्रास को घेर लिया। मद्रास किसके पास था? अंग्रेजों के पास था। ठीक है, अब मद्रास को घेर लिया, अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए बुसी को हैदराबाद बुला लिया। अब काउंट डी लाली बुसी को हैदराबाद बुला लिया, हाँ सॉरी हैदराबाद से बुला लिया। हैदराबाद में कौन था? बुसी था। अब वहाँ से बुला के इसको मद्रास बुला लिया। अब बुसी को बुलाना लाली की सबसे बड़ी भूल साबित हुई, क्योंकि बुसी को वहाँ था तो वहाँ सुरक्षा कर रहा था, अब उसको वहाँ से बुला लिया तो वहाँ अंग्रेजों को छूट मिल गई। अब बुसी को बुलाना लाली की सबसे बड़ी भूल साबित हुई। फलतः 1760 ईस्वी में अंग्रेजी सेना ने सर आयरकुट के नेतृत्व में वांडीवास के युद्ध में फ्रांस को परास्त किया और ये निर्णायक युद्ध था। ठीक है, यहाँ बुरी तरह से पूरी तरह से फ्रांसीसी हारे थे। अब वहाँ से बुला लिया। अब देखो, बुसी को बुलाना लाली की सबसे बड़ी भूल साबित हुई, क्योंकि वो दूरदर्शी था ही नहीं।
सब दूरदर्शी था ही नहीं, जो दूरदर्शी था डुप्ले डुप्ले को बुला लिया, ठीक है। फलतः सत्रह सौ साठ ईस्वी में अंग्रेजी सेना ने सर आयरकुट के नेतृत्व में वांडीवास के युद्ध में फ्रांस को परास्त किया तथा फ्रांसीसी सेनापति बुसी को बंदी बना लिया गया। अब फ्रांसीसी सेनापति जो बुसी था उसको बंदी बना लिया अंग्रेजों ने। तृतीय कर्नाटक युद्ध का अंत सत्रह सौ तिरसठ में पेरिस की संधि से हुई। पेरिस की संधि हुई सत्रह सौ तिरसठ में कर्नाटक का युद्ध समाप्त हो गया, जिसके भा, जिससे, जिसने भारत में फ्रांसीसी शक्ति का अंत कर दिया। और यही निर्णायक युद्ध था जिसमें फ्रांसीसी पूरी तरह से बुरी तरह हारे और निर्णायक युद्ध माना जाता है, ठीक है। इस प्रकार फ्रांसीसियों की हार ने भारत के लिए ब्रिटिश गुलामी का मार्ग खोल दिया। अब पूरी तरह से अंग्रेज खुट्टा, सॉरी, खुला पूरी तरह से एकलौता शेर हो गए, ठीक है। जो इन लोगों को काउंटर करने वाला फ्रांसीसी था वो फ्रांसीसी निर्णायक रूप से इसमें हार चुके थे, ठीक है। तृतीय कर्नाटक युद्ध में वांडीवास का युद्ध था जिसमें पूरी तरह से हार चुके थे। अब निष्कर्ष इसका क्या निकलता है? कहा जा सकता है कि भारत अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य औपनिवेशिक झगड़े के विभिन्न युद्ध स्थलों में से एक था, जहां निश्चित रूप से अंग्रेज भाग्यशाली और सफल सिद्ध हुए। फ्रांसीसियों की पराजय के कारण, आखिर फ्रांसीसी पराजय क्यों है तो उसके पीछे भी बता दिए थे कि हम क्यों हुए, चूँकि एक एक गवर्नमेंट के अंदर था, एक कंपनी थी गवर्नमेंट के अंदर, सरकार के अंदर सरकार निर्णय लेती थी इसमें, और जो कंपनी जो थी उसका निर्णय अपने एक निजी कंपनी थी और निजी लोग उसमें जितने लोग जिन लोगों के भागीदार था उन लोग सब निर्णय लेते थे, लेकिन फ्रांसीसियों का निर्णय लेने के लिए गवर्नमेंट निर्णय लेती थी, जिसके कारण ये कारण हुआ, ठीक है। चलिए आगे पढ़ लेते हैं। फ्रांसीसियों की पराजय के कारण तीन कर्नाटक युद्धों ने भारत में फ्रांसीसी शक्ति का अंत कर दिया तथा ब्रिटिश शक्ति की स्थापना को संभव किया। भारत में फ्रांसीसियों की हार के निम्नलिखित कारण थे। फ्रांसीसियों की पराजय के कारण निम्नलिखित है। निम्नलिखित में से कौन कौन से हैं, चलिए देखते हैं। वो पहला कारण आपका है फ्रांसीसियों का यूरोप में राजनीतिक में उलझना। फ्रांसीसियों का यूरोप में राजनीति में उलझ रहे थे, उसके कारण एक कारण था। कम अंग्रेजों की बंगाल विजय, ठीक है, अंग्रेज बंगाल को विजय कर लिए थे, ये भी एक कारण रहा। फ्रांसीसियों सॉरी कंपनियों के स्वरूप में असफल असमानता, कंपनियों के स्वरूप में असमानता, चूँकि वो ये गवर्नमेंट की गवर्नमेंट के अंदर फ्रांसीसी काम करते हैं और एक निजी कंपनी, अंग्रेज की जो कंपनी थी वो निजी कंपनी थी। राजनीतिक नेतृत्व, राजनीतिक जो नेतृत्व था अलग अलग के पास था। दोषपूर्ण शासन प्रणाली थी। डुप्ले की भूमिका, डुप्ले की भूमिका बढ़िया थी, लेकिन उसको बुला लिया गया। कमजोर नौसैनिक शक्ति, और नौसेना की जो शक्ति थी वो कमजोर थी, नौसे, नौसैनिक जो शक्ति थी अंग्रेज की बहुत बेहतरीन थी। अयोग्य उत्तराधिकारी, और उत्तराधिकारी अयोग्य था, वो भी एक रीजन है। चलिए अब देखते हैं फ्रांसीसियों का यूरोप की राजनीति में उलझना। फ्रांसीसी यूरोप की राजनीति में उलझे हुए थे, ठीक है, वो भी ये कारण रहा कि अंग्रेजों को, फ्रांसीसियों को इंडिया से अपना हाथ धोना पड़ा। फ्रांसीसी सम्राटों की यूरोपीय महत्वाकांक्षाओं के कारण, यूरोपीय महत्वाकांक्षाओं के कारण फ्रांस यूरोप की राजनीति में ही उलझा रहा। अब दिक्कत ये थी कि फ्रांस यूरोपीय राजनीति में पूरा दिलचस्पी ले रहे थे। अब दो जगह पर दिलचस्पी लेना उन लोगों के लिए संभव था नहीं, जिसके कारण यूरोप में विस्तार की आकांक्षा ने फ्रांस को, फ्रांस का यूरोप के बाहर विस्तार सीमित कर दिया। अब वो विस्तार फ्रांस के यूरोप के बाहर विस्तार सीमित कर दिया। यूरोप में विस्तार की आकांक्षा ने यूरोप में, अब यूरोप में फ्रांस लोग यूरोप में अपना विस्तार करना चाह रहे थे, ठीक है, जिसके कारण इंडिया में उन लोगों की महत्वाकांक्षा को रोक लग गया, मतलब विस्तार में सीमित हो कर दिया गया। वहीं इंग्लैंड स्वयं को यूरोप से पृथक मानता था। इंग्लैंड का अलग ही एक रवैया था, वो तो यूरोप से अलग मानता था, यूरोप से पृथक मानता था तथा स्वयं को यूरोप में शक्ति संतुलन बनाए रखने तक सीमित रखता था। वो शक्ति संतुलन को बनाए रखने तक ही सीमित रखता था अपने आप को। फलतः इंग्लैंड को भारत तथा उत्तरी अमेरिका में उपनिवेश प्राप्त हुए। इसी के कारण इंग्लैंड को भारत तथा उत्तरी अमेरिका में उपनिवेश प्राप्त हुए। कंपनियों के स्वरूप में असमानता। अब कंपनियों के स्वरूप में किस प्रकार असमानता, असमानता थी? फ्रांसीसी कंपनी फ्रांस सरकार के एक सरकारी विभाग था, ठीक है, ये पहले बता चुके हैं आपको हम इसको। फ्रांसीसी कंपनी जो थी फ्रांस सरकार का, फ्रांस सरकार के अधीन थी, एक सरकारी विभाग के अंदर काम करता था। इस कंपनी के डायरेक्टर सरकार द्वारा मनोनीत तथा लाभांश सरकार द्वारा प्रत्याभूत होते थे। अब डायरेक्टर सरकार द्वारा मनोनीत किए जाते थे तथा लाभांश जो प्राप्त होती थी वो गवर्नमेंट को ही प्राप्त होती थी, प्रत्याभूत किए जाते थे। फ्रांसीसी कंपनी की उदासीनता के कारण, फ्रांसीसी कंपनी की उदासीनता के कारण 1725 से सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी के मध्य एक भी बैठक नहीं हुई, ठीक है? उदासीनता के कारण एक भी बैठक नहीं हुई, फलतः कंपनी की वित्तीय स्थिति भी बिगड़ती चली गई। ऐसी फ्रांसीसी कंपनी डुप्ले की बढ़ती महत्वाकांक्षाओं तथा भारतीय साम्राज्य को विजित किए जाने वाले युद्धों में धन की आपूर्ति नहीं कर सकती थी। क्योंकि उस समय उसकी वित्तीय स्थिति बिगड़ चुकी थी। अब डुप्ले वहाँ युद्ध कर रहा था इंडिया में, भारत में तो इसकी महत्वाकांक्षा बढ़ते जा रही थी, जिसके में अधिक पैसे खर्च हो रहे थे, हम पहले भी बता चुके हैं, जिसके कारण उसको खर्च को, धन को व्यय करने में असमर्थ थे, पूर्ति नहीं कर पा रहे थे, जिसके कारण उसको वापस बुला लिए। वहीं दूसरी तरफ़ अंग्रेजी कंपनी एक निजी व्यापारिक कंपनी थी, निजी की व्यापारिक कंपनी थी तो पैसा पूरा लगा देंगे इन लोग। दूसरी तरफ़ अंग्रेजी कंपनी एक निजी व्यापारिक कंपनी थी, कंपनी की प्रबंधकीय गतिविधियों में कोई विशेष हस्तक्षेप नहीं होता था। चूँकि वो निजी कंपनी थी तो गवर्नमेंट का कोई हस्तक्षेप नहीं था। ईस्ट इंडिया कंपनी व्यापार पर अधिक धन, अधिक ध्यान देती थी। अब ईस्ट इंडिया कंपनी है तो ध्यान देगी, चूँकि निजी कंपनी है, अधिक ध्यान देती थी। फलतः कंपनी की वित्तीय स्थिति सुदृढ़ थी, उसकी आर्थिक स्थिति जो कंपनी की थी बेहतर थी, बहुत बढ़िया थी। ब्रिटिश कंपनी अपने युद्धों के लिए अधिकतर अपना धन स्वयं अर्जित करती थी। अब ब्रिटिश कंपनी अपना जो धन था स्वयं अर्जित करती थी और उसको और फ्रांसीसी कंपनी को सरकार के ऊपर निर्भर रहना पड़ता था। फ्रांसीसियों की अपेक्षा अंग्रेजों ने 1736 ईस्वी से सत्रह सौ छप्पन ईस्वी के मध्य लगभग 2.5 गुना अधिक व्यापार किया, ठीक है। फ्रांसीसियों की अपेक्षा अंग्रेजों ने अढ़ाई गुना अधिक व्यापार किया, ठीक है। युद्ध की स्थिति में भी ब्रिटिश कंपनी व्यापार पर अधिक ध्यान केंद्रित करती थी। युद्ध कितना ही हो रहा हो लेकिन वो लोग किस पर, व्यापार पर अधिक ध्यान केंद्रित रखते थे, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ बनी रही और धीरे धीरे आगे और भी मजबूत होती गई, ठीक है। अब दोषपूर्ण प्रणाली क्या थी वो भी देखते हैं, क्या दोष रहा उसमें। फ्रांसीसी सरकार स्वेच्छाचारी थी, ठीक है, तथा सम्राट के व्यक्तित्व पर निर्भर थी। लुई चौदहवें सोलह सौ अड़तालीस से सत्रह सौ पंद्रह ईस्वी के काल से ही फ्रांस में प्रशासनिक कमजोरियां प्रकट होने लगी थी। लुई पंद्रहवें की भ्रांतिपूर्ण नीतियों ने फ्रांस की स्थिति को और भी अधिक दोषपूर्ण बना दिया। कमजोर नौसैनिक शक्ति, अब नौसेना भी इन लोगों को कमजोर था। चलिए देखते हैं, कर्नाटक के तीनों युद्धों ने नौसेना की भूमिका को सिद्ध कर दिया था। ब्रिटिश नौसैनिक शक्ति के संदर्भ में कहा जाता था कि यदि शेष कारण नहीं भी होते तब भी ब्रिटिश नौसेना की शक्ति फ्रांसीसियों को परास्त करने के लिए पर्याप्त थी। नौसेना इतनी बेहतर थी ब्रिटिश कंपनी की कि अगर कुछ भी ना होता इन लोगों के पास तो नौसेना के रूप, नौसैनिक में लोग पूरी तरह से परास्त कर देते, ठीक है। नौसेना की शक्ति फ्रांसीसी को परास्त करने के लिए पूरी तरह से सक्षम थी। अंग्रेजों की बंगाल विजय, ठीक है, अंग्रेजों की बंगाल विजय, चलिए देखते हैं। अंग्रेजों की बंगाल विजय ने ब्रिटिश कंपनियों को अपार धन शक्ति का स्रोत प्रदान किया, ठीक है। बंगाल विजय जैसे ही किए अंग्रेज, ब्रिटिश को तो पूरी तरह से अपार धन शक्ति स्रोत प्रदान किया। वहीं दक्कन इतना शक्तिशाली नहीं था कि डुप्ले और लाली के राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं को पूरा कर पाता। अंग्रेज लोग जो बंगाल जो विजय किए थे वहाँ तो अपार धन वहाँ से प्राप्ति हो रही थी, ठीक है, जिससे उन लोगों को शक्ति दिनों दिन बढ़ती जा रही थी। और इनका जो दिक्कत था, दक्कन इतना शक्तिशाली नहीं था, ठीक है, और डुप्ले लाली की राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं को पूरा नहीं कर पा रहा था। इसी संदर्भ में मेरियट ने सही कहा था कि डुप्ले ने मद्रास में भी, मद्रास में भारत की चाबी खोलने का निष्फल निष्फल प्रयत्न किया तथा क्लाइव ने यही चाबी बंगाल में खोजी और प्राप्त कर ली। देखिए क्या हुआ, मेरियट के द्वारा कहा गया कि डुप्ले ने मद्रास में भारत की चाबी खोलने की निष्फल प्रयास किया, ठीक है, प्रयास तो जरूर किया लेकिन निष्फल रहा, वो पूरी तरह सफल नहीं हो पाया। लेकिन यही क्लाइव ने चाबी बंगाल में खोली और वो प्राप्त कर लिया और वो सफल भी रहा, ठीक है। अब राजनीतिक नेतृत्व क्या था वो देखते हैं। Leadership, political leadership. British company का राजनीतिक और सैनिक नेतृत्व फ्रांसीसी कंपनी की तुलना में अधिक उत्तम थी, ये तो जरूरी जानता, सबको जानता है। ब्रिटिश कंपनी का राजनीतिक और सैनिक नेतृत्व फ्रांसीसी कंपनी की तुलना में अधिक उत्तम था। डुप्ले और बुशी फ्रांसीसी कंपनी को वह नेतृत्व प्रदान नहीं कर सके जो क्लाइव, लॉरेंस तथा सैंडर्स ने प्रदान किया था। अब डुप्ले की भूमिका इसमें क्या रही? डुप्ले एक उत्तम नेतृत्वकर्ता होते हुए फ्रांसीसियों की हार के लिए भी उत्तरदायी है। डुप्ले राजनीतिक षड्यंत्रों को इतना राजनीतिक षड्यंत्रों में इतना उलझ गया कि फ्रांसीसी कंपनी के व्यापार तथा वित्तीय पक्षों की अवहेलना होने लगी। अयोग्य उत्तराधिकारी फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने भारत में लगातार संघर्ष तथा अपनी कूटनीतिक सूझ के सूझ के सूझबूझ के द्वारा फ्रांसीसियों के अकुल अनुकूल जिस वातावरण का निर्माण किया था, उसे उसके ही देश के अयोग्य अधिकारियों ने अधिकारियों उत्तराधिकारियों ने नष्ट कर दिया। फ्रांसीसी सरकार द्वारा सत्रह सौ चौवन में डुप्ले को वापस बुला लेना एक गलत निर्णय सिद्ध हुआ तथा वहीं दूसरी तरफ़ काउंट डी लाली की अदूरदर्शितापूर्ण नीतियों ने भी फ्रांसीसियों की राजनीतिक शक्ति का पतन की मुख्य भूमिका, पतन में मुख्य भूमिका निभाई। इसका निष्कर्ष ये निकलेगा कि आपका भारत में फ्रांसीसी शक्ति के असफल होने के पीछे आर्थिक क्या क्या कारण रहे वो आपको बता रहे हैं। फ्रांसीसी आखिर असफल क्यों रहे? फ्रांसीसी का असफल होने के पीछे रीजन था आर्थिक, राजनीतिक, सामरिक तीनों ही कारण विद्यमान थे। ठीक है, आर्थिक रूप से जो कि पैसा उनके पास कम था। वहीं दूसरी तरफ़ इन सभी तत्वों में ब्रिटिश शक्तिशाली सिद्ध हुए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक, भारत में ब्रिटिश विजय। ठीक है, भारत में ब्रिटिश विजय कैसे हुई? ब्रिटिश विजय संयोगवश या उद्देश्यपूर्ण था, ये जानने की ज़रूरत है। आखिर ये क्या ब्रिटिश जो विजय के संयोग था कि उद्देश्य पहले से ही था, चलिए देखते हैं। इतिहासकारों के द्वारा अंग्रेजों की भारत विजय के संदर्भ में दो प्रकार के मत दिए जाते हैं। प्रथम मतानुसार ब्रिटिश विजय को संयोगवश या निरुद्देश माना गया है, ठीक है। वहीं दूसरी मत ब्रिटिश विजय को उद्देश्यपूर्ण या सुनियोजित मानते हैं। दो धड़ों में बटा हुआ है। कुछ लोग बोलते हैं सु संयोगवश है कि अंग्रेज इसको जीत लिए, इंडिया को जीत लिए, भारत को जीत लिए। दूसरे लोग मानते हैं कि नहीं, ये महज संयोग नहीं, ब्रिटिश विजय का उद्देश्य पूर्ण एवं संयोग सुनियोजित था। ये पहले से ही नियोजित था कि इंडिया को अपने अधीन करना है। जॉन सीले के नेतृत्व में इतिहासकारों ने अंग्रेजों की भारत विजय को संयोगवश या गैर इरादतन माना है। इस मत को मानने वालों का तर्क है कि ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक कंपनी थी जो व्यापार के उद्देश्य से भारत आई थी तथा भारतीय भूभाग पर अधिकार भी उनकी कोई मंशा नहीं थी। उनका कोई भी मंशा नहीं था कि भारत में जाएँगे, उसको कब्जा करेंगे, अपने अंडर रखेंगे और वह व्यापार करेंगे, ठीक है, ऐसी कोई मंशा नहीं थी। किसके अनुसार? जॉन सीले के नेतृत्व में जो थी उनका ये कहना है, ठीक है। किंतु भारत के राजनीतिक परिस्थितियों ने अंग्रेजों को भारत के राजनीतिक संघर्ष में सम्मिलित कर लिया। फलतः वे भारतीय राज्यों में युद्ध कर उन्हें ब्रिटिश उपनिवेश बनाने के लिए बाध्य हुए। ऐसा बोला जाता है, किंतु वो ऐसी परिस्थिति ही उत्पन्न हो गई, ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो गई कि अंग्रेजों को भारत के राजनीतिक राजनीति में हस्तक्षेप करना अनिवार्य हो गया, ठीक है। और युद्ध कर कर ब्रिटिश को ब्रिटिश अपने उपनिवेश बनाने के लिए बाध्य हो गए। दूसरी दूसरे मत के अनुसार अंग्रेजों ने, अब दूसरा मत बोलता है कि अंग्रेजों ने भारत विजय को विजय को एक सुनियोजित रणनीति के तहत अपने अधीन किया है। दूसरे मतों के अनुसार ये माना जाता है कि भारत का जो विजय हुआ वो पहले सुनियोजित थी, ठीक है? उसको अपने अधीन करने के लिए वो पहले सुनियोजित रणनीति के तहत ही किया गया है। इस पक्ष का मानना है कि अंग्रेज़ निश्चित योजना के साथ एक संगठित व्यापारिक कंपनी के रूप में भारत में आए, ठीक है? पहले से तय था, वो कंपनी इसीलिए बनाया था कि भारत पर कब्जा करना है, ठीक है? तथा धीरे धीरे अपनी कूटनीतिक चालों को बढ़ाते हुए राजनीतिक अधिकारों में बढ़ोतरी की। परिणामतः भारतीय राज्य ब्रिटिश कंपनी के अधीन होते चले गए। इन दोनों विचारों का विश्लेषण अगर करते हैं तो विश्लेषण करने के उपरांत हम देखते हैं कि दोनों ही विचार अतिशयोक्तिपूर्ण है। तार्किक विश्लेषण करने पर हम पाते हैं कि ब्रिटिश कंपनी का प्रारंभिक उद्देश्य व्यापारिक था। अगर हम इसका तार्किक विश्लेषण करते हैं तो अब पता चलता है कि ब्रिटिश कंपनी का प्रारंभिक जो उद्देश्य था वो व्यापारिक था, जिसके द्वारा भारतीय राज्यों का अधिग्रहण संयोगवश हुआ। भारतीय राज्यों का जो अधिग्रहण किए वो संयोगवश था, महज एक संयोगवश रूप से किया गया था। लेकिन जैसे जैसे अंग्रेज़ों की राजनीतिक महत्वाकांक्षाएँ बढ़ती गई, जैसे जैसे अब बात भी हो गई कि राजनीतिक महत्वाकांक्षा जैसे जैसे बढ़ते गई, अंग्रेज़ों की नीतियाँ भी आक्रामक आक्रामक होती गई। जैसे कि सहायक संधि का विस्तार, हड़प नीति भी देखें तो ये सब सारे वही कारण है। सहायक संधि का विस्तार हड़प नीति में भी देख सकते हैं। यूरोपीय शक्तियों के परिप्रेक्ष्य में अंग्रेज़ों की सफलता के कारण, ठीक है, यूरोपीय शक्तियों के परिप्रेक्ष्य में अंग्रेज़ों की सफलता के कारण क्या रहे? नए समुद्री मार्ग की खोज होने के पश्चात भारत में, भारत आई विभिन्न व्यापारिक कंपनियों में भारत में सत्ता प्राप्ति हेतु आपसी प्रतिस्पर्धा का दौर चला, जिसमें 18वीं शताब्दी के अंत तक ब्रिटिश कंपनी सर्वोच्च शक्ति बनकर उभरी। 18वीं शताब्दी के अंत तक ब्रिटिश जो कंपनियाँ थी सर्वोच्च शक्ति उभर कर सामने आई। इसके लिए निम्नलिखित कारण उत्तरदायी थे। आखिर क्या क्या कारण उत्तरदायी थे, चलिए देखते हैं, जिससे वो शक्तिशाली बनकर उभर कर आए। यूरोपीय शक्तियों के परिप्रेक्ष्य में ब्रिटिश, यूरोपीय शक्तियों के परिप्रेक्ष्य में ब्रिटिशों की सफलता के कारण क्या थे? तो कारण था व्यापारिक कंपनियों की संरचना एवं कार्यप्रणाली, नौसैनिक सर्वोच्चता, ऋण बाजार का उपयोग, ईसाई धर्म के प्रसार में कम रुचि, सैन्य कुशलता एवं अनुशासन, ब्रिटेन की अस्थायी सरकार, औद्योगिक क्रांति का प्रसार। ठीक है, ये सारे मुख्य कारण सफलता के कारण थे। चलिए एक एक करके पढ़ते हैं। व्यापारिक कंपनियों की संरचना एवं कार्यप्रणाली।
व्यापारिक कंपनियों की संरचना एवं कार्यप्रणाली। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एक निजी कंपनी थी जो निदेशक मंडल द्वारा नियंत्रित होती थी। इसके सदस्यों को वार्षिक रूप से चुना जाता था, ठीक है। वहीं दूसरी तरफ फ्रांस और पुर्तगाल की व्यापारिक कंपनियां सरकारी नियंत्रण में थी। फ्रांसीसी कंपनी में साठ प्रतिशत, सिक्सटी परसेंट से अधिक शेयर राजा के पास होते थे फ्रांसीसी कंपनी में, देख लीजिएगा। वहीं दूसरी तरफ देखिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एक निजी कंपनी थी जो निदेशक मंडल द्वारा नियंत्रित होती थी। किसके द्वारा? निदेशक मंडल द्वारा द्वारा नियंत्रित होती थी। इसके सदस्यों को वार्षिक रूप से चुना जाता था, सदस्यों को वार्षिक रूप से चुना जाता था। वहीं दूसरी तरफ फ्रांस और पुर्तगाल के व्यापारिक कंपनियां सरकारी कंपनी थी। फ्रांस और जो पुर्तगाली कंपनी थी वो सरकारी कंपनी थी। फ्रांसीसी कंपनी में सिक्सटी परसेंट से अधिक शेयर राजा के पास होते थे, साठ प्रतिशत से अधिक जो शेयर था वो राजा का था। इस प्रकार की कंपनी में शेयरधारकों की रुचि कम होती थी। अब अब सारा प्रॉफिट तो प्रॉफिट में जो हिस्सा हो रहा है वो राजा के पास सिक्सटी परसेंट जा रहा है, तो शेयरधारकों को रुचि कम होती थी। यही कारण है कि सत्रह सौ पच्चीस ईस्वी से सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी के मध्य फ्रांसीसी कंपनी के शेयरधारकों की कोई बैठक हुई ही नहीं। ये भी बात है, सत्रह सौ पच्चीस से सत्रह सौ पैंसठ के ईस्वी के बीच में मध्य फ्रांसीसी कंपनी के शेयरधारकों की कोई बैठक हुई ही नहीं, ठीक है। अब चलिए नौसैनिक सर्वोच्चता उसके बारे में पढ़ते हैं। नौसैनिक सर्वोच्चता देखते हैं। ब्रिटिश नौसैनिक शक्ति अन्य यूरोपीय शक्तियों की अपेक्षा अधिक उन्नत व सशक्त थी। नौसैनिक सर्वोच्चता के कारण ही ब्रिटेन के फ्रांस, ब्रिटेन ने फ्रांस पुर्तगाल को पराजित किया। अब कारण क्या था? नौसैनिक सर्वोच्चता के कारण ही अंग्रेज ब्रिटेन की कंपनियां फ्रांस और पुर्तगाल को पराजित करते हैं। अपने जहाजी बेड़ों को निरंतर सशक्त किया अंग्रेजों के द्वारा, अंग्रेजी सैनिकों के द्वारा, ब्रिटिश कंपनी के द्वारा निरंतर निरंतर अपने जहाजी बेड़ों को सशक्त किया, ठीक है। इसी का परिणाम था कि अंग्रेजों ने भारत में विदेशी शक्तियों को परास्त किया। यही रीजन था कि अंग्रेजों ने के द्वारा, ब्रिटिश कंपनी के द्वारा विदेशी कंपनियों को परास्त कर दिया, ठीक है। सैन्य कुशलता एवं अनुशासन, ये भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि सैन्य कुशलता एवं अनुशासन भी बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। ब्रिटिश सेना के नेतृत्वकर्ता राजनीति एवं कूटनीति में निपुण थे, ठीक है। राजनीति तथा कूटनीति में भी निपुण थे ब्रिटिश सेना, तथा ब्रिटिश के नौसैनिक सॉरी ब्रिटिश के सैनिक अत्यधिक अनुशासित एवं प्रशिक्षित थे। अब ब्रिटिश के जो सेना थे प्रशिक्षित भी थे, अनुशासित भी थे, ठीक है, प्रशिक्षित भी थे और अनुशासित भी थे। नवीन प्रौद्योगिकी के, प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी ने ब्रिटिश सेना को सदैव आधुनिक बनाए रखा। अब देखिए, अब नवीन प्रौद्योगिकी थी, ठीक है, ब्रिटिश सेना सदैव उसको आधुनिक बनाए रखा। नया नया आविष्कार हो रहा था, लोग नया नया हर हथियार हो गया, नया नया तौर तरीके अपना रहे थे, तो जिसको अपडेट करके रखते थे वो अपने नौसेना को, अपने सैनिक को। ब्रिटेन की अस्थायी सरकार, अब ब्रिटेन की तो अस्थायी सरकार थी। सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी की शानदार क्रा, शानदार क्रांति के पश्चात ब्रिटेन में राजतंत्र के साथ अस्थायी सरकार की विद्यमान सरकार की विद्यमानता बनी रही। वहीं दूसरी तरफ़ फ्रांस में सत्रह सौ नवासी में क्रांति की हुई, जिसके बाद भी फ्रांस में अनिश्चितताएँ में उलझा रहा। नेपोलियन के उत्थान से लेकर नेपोलियन के पतन तक फ्रांस निरंतर युद्ध में ही उलझा रहा। सत्रहवीं सत्रहवीं शताब्दी में डच और स्पेन अस्सी वर्षों तक युद्ध में संलग्न रहे। औद्योगिक क्रांति का प्रसार, औद्योगिक क्रांति का प्रसार, चलिए देखते हैं। अठारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई, जिसने ब्रिटिश कंपनी की व्यापारिक आवश्यकताओं को मज़बूत किया। कच्चे माल की, कच्चे माल की मांग तथा तैयार माल के लिए बाज़ार की आवश्यकता ने ब्रिटिश कंपनी को भारत के साम्राज्य साम्राज्य को प्राप्त करने के लिए प्रेरणा की, प्रेरणा प्रदान की। वहीं दूसरी तरफ़ अन्य विदेशी कंपनियाँ भारत में राजनीतिक युद्धों में ही उलझा कर रह गई, उलझ कर रह गई तथा व्यापारिक गतिविधियों पर ध्यान नहीं दिया। ठीक है, ईसाई धर्म के प्रसार में कम रुचि, ब्रिटेन का स्पेन, पुर्तगाल एवं डच की अपेक्षा ईसाई धर्म के प्रसार में कम रुचि थी। यही कारण है कि ब्रिटिश कंपनी ने भारत में संस्कृति, धार्मिक, सामाजिक गतिविधियों में प्रारंभ में हस्तक्षेप नहीं किया। ऋण बाजार का उपयोग, ब्रिटिश कंपनी ने युद्धों के लिए वित्तीय आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ऋण बाजार का उपयोग किया। वहीं दूसरी तरफ़ फ्रांस अपने धन एकत्रित कर, करने के तरीके के कारण ही असफल हो गया। क्षेत्रीय शक्तियों के परिप्रेक्ष्य में अंग्रेजी, अंग्रेजों की सफलता के कारण भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना हेतु अंग्रेजों को न सिर्फ यूरोपीय कंपनियों को परास्त करना था, अपितु भारत की क्षेत्रीय शक्तियों से भी युद्ध करना अनिवार्य था, जिससे अंततः अंग्रेजों को सफलता प्राप्त हुई। सफलता के निम्नलिखित कारण थे। आखिर क्या क्या कारण रहे सफलता के पीछे, वो देखते हैं। तो सफलता के पीछे कारण थे क्षेत्रीय शक्तियों के परिप्रेक्ष्य में अंग्रेजों की सफलता के कारण था उत्कृष्ट एवं आधुनिक हथियार। चूँकि सफलता के कारण था क्षेत्रीय शक्तियों के परिप्रेक्ष्य में। क्षेत्रीय राजाओं के यहाँ जितने भी सैनिक थे, अकुशल सैनिक भी थे, उसके पास हथियार भी अवेलेबल उतना नहीं था, उत्कृष्ट एवं आधुनिक हथियार नहीं थे, योग्य नेतृत्व नहीं था, आर्थिक सुदृढ़ता नहीं थी, सैन्य अनुशासन नहीं था, राष्ट्रवाद की भावना थी नहीं थी। क्योंकि उस समय राष्ट्रवाद की भावना जागृत ही नहीं हुआ था, जो कि इंडिया के प्रति लोग लड़े, लोगों को, लोग प्रांतों में राजा और सैनिक सारे प्रांतों में बटे हुए थे, तो किसी के अंदर उस समय तक राष्ट्रवाद की भावना उत्पन्न नहीं हुई थी, वो भी कारण एक था हारने का। उत्कृष्ट एवं आधुनिक हथियार, अंग्रेजों ने आधुनिक हथियार की विशेषता ने, अंग्रेजों के आधुनिक हथियार की विशेषता ने भारत की क्षेत्रीय शक्तियों को कमजोर कर दिया। अब अंग्रेज थे, उसके आधुनिक हथियार उसके पास था। अब आज भी उस समय प्रांतों में, प्रांतों के राजाओं के पास वही पुराना हथियार था, ठीक है। अब नए हथियारों के साथ पुराना हथियार से लड़ युद्ध करना बहुत ही चुनौतीपूर्ण था। यूरोपीय बंदूकें, बंदूकों, तोपों की गति और दूरी ने अंग्रेजों को देशी शक्तियों की अपेक्षा सशक्त बना दिया। अब उस समय बंदूक उसके यूरोपीय के, यूरोपियों के यहाँ आपका बंदूक भी आ चुका था, तोप की भी गति उसकी बहुत तेज थी, दूरी ने अंग्रेजों को देशी शक्तियों की अपेक्षा सशक्त बना दिया। अब इन सब चीज़ है था ही नहीं भारतीय राजाओं के पास। ब्रिटिश पैदल सेना की उत्कृष्टता इसी बात से सिद्ध हो जाती है कि भारतीय अश्वारोहियों की अपेक्षा तीन गुना अधिक तेजी से प्रहार कर सकती थी। अब उसकी पैदल सेना थी उत्कृष्ट, इसी बात से सिद्ध होता है कि भारतीय अश्वारोहियों की अपेक्षा तीन गुना अधिक तेजी से प्रहार कर सकती थी, ठीक है, पैदल सेना। अब उसको चूँकि अश्वारोही थे, वो ठीक से घोड़ों से अपना वार नहीं कर पाते थे, और ये सब पैदल सेना थी और पूरा दक्ष था, इन लोगों को पूरी तरह से ट्रेनिंग किया हुआ था, ट्रेनिंग दिया हुआ था, पूरी तरह से उत्कृष्ट थे, उत्कृष्ट थे, तो युद्ध करने में इन लोगों को कोई समस्या उत्पन्न हो नहीं रही थी। योग्य नेतृत्व, चलिए नेतृत्व अंग्रेजों के पास योग्य नेतृत्व भी था, नेतृत्वकर्ता भी देखना होगा कि कैसे कैसे योग्य नेतृत्व हैं, किसके किसके अंदर में वो काम किए। तो देखिए, योग्य एवं प्रभावशाली नेतृत्व ने अंग्रेजों को भारतीय शक्तियों के समक्ष मजबूत स्थिति प्रदान की। अंग्रेजों को Clive, Warren Hastings, Munro, Dalhousie, Wellesley जैसे दुर्लभ नेताओं की सेवाएँ प्राप्त हुई, जिन्होंने ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना में सहायता की। वहीं दूसरी तरफ भारत में हैदर अली, टीपू सुल्तान, चिनकिलीच खान, माधवराव सिंधिया, यशवंतराव होलकर जैसे कुशल नेतृत्वकर्ता उपलब्ध थे, लेकिन ये नेताओं, ये नेता अंग्रेज़ों के साथ साथ आपस में भी युद्धरत थे। अब अंग्रेज़ों को सिर्फ़ इन लोगों से लड़ना था, लेकिन इन लोगों को अपने से भी लड़ना था और अंग्रेज़ों से भी लड़ना था, ठीक है। फलतः समर्थन के अभाव में अंग्रेज़ों के विरुद्ध इनके प्रभाव को, प्रयासों को सफलता नहीं मिल सकी। अब आर्थिक सुदृढ़ता। ब्रिटिश कंपनी एक व्यापारिक कंपनी थी जो भारत में व्यापार वाणिज्य के द्वारा अपने वित्तीय साधनों में, साधनों को एकत्रित करती थी। कंपनी ने अपनी राय से, सॉरी, अपनी आय से न सिर्फ़ अपने अंशधारियों को अच्छी लाभांश प्रदान किया, किंतु अपितु भारत में क्षेत्रीय शक्तियों को परास्त करने के लिए वित्त की व्यवस्था भी की, ठीक है। अब सैन्य अनुशासन। अंग्रेज़ों ने अपने सैनिकों को नियमित वेतन की व्यवस्था प्रदान की, जबकि भारतीय सैनिकों को, सैनिकों के पास अपनी सेना को नियमित वेतन देने के लिए धन का अभाव था। यही कारण है कि अंग्रेज़ों ने अपनी सेना में अनुशासन और सत्यनिष्ठा को सुनिश्चित किया। अब आ जाते हैं राष्ट्रवाद की भावना। भारतीय शक्तियों के भीतर राष्ट्रवाद की भावना का अभाव था। ये सभी क्षेत्रीय शक्तियाँ अपने अपने क्षेत्रों की स्वतंत्रता के लिए लड़ रही थी। उस समय राष्ट्रवाद की भावना उत्पन्न हुई नहीं थी। सब हर एक जितनी भी क्षेत्रीय शक्तियाँ थे वो आप सिर्फ़ अपने क्षेत्र के लिए लड़, लड़ाई लड़ रहे थे। जितने भी वहाँ पर शासक थे, राजा थे, सब अपने क्षेत्र के लिए लड़ाई लड़ाई लड़ रहे थे। कोई भी देश की लड़ाई लड़ नहीं रहा था, क्योंकि राष्ट्रवाद की भावना उस समय जागृत नहीं हुई थी। वहीं अंग्रेज़ों की राष्ट्रवाद की भावना ने अंग्रेज़ों को विशाल भारतीय साम्राज्य प्रदान किया और उस समय तक अंग्रेज़ों को, अंग्रेज़ों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना जागृत हो चुकी थी। अब वो अपने राष्ट्र के लिए कार्य कर रहे थे, ठीक है, यही अंतर है। चलिए आज का क्लास यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ अच्छा लगा होगा। मैंने पूरी तरह से क्लियर करने को, अपने तरफ से पूरी तरह से क्लियर करने को कोशिश किया हूँ। तो अगर अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और इसी तरह विश्वास बनाए रखिए। पूरा पूरा हम क्लास करवाएंगे और पूरी तरह से क्लियर करते जाएंगे, पूरा मॉडर्न करेंगे, एंशिएंट, मिडिएवल, मॉडर्न तीनों हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, सब हम क्लियर करेंगे, ठीक है। पीटी बेसिस के लिए jpsc अभी नज़दीक आने वाला है या jssc आने वाला है, उसमें आपका काम कर जाएगा। और बीपीएससी हो, यूपीपीसीएस हो, ये सब सारे में काम आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोग सारे खुश होंगे। धन्यवाद। क्लास यहीं समाप्त करता हूँ।